नमस्कार साथियों, आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं कक्षा पांचवी व आठवीं वार्षिक परीक्षा 2022-23 के संदर्भ में जानकारी। कक्षा पांचवी और आठवीं परीक्षा सत्र 2022-23 में अनुत्तीर्ण विद्यार्थियों की उत्तर पुस्तिका के पुनर्मूल्यांकन, अंकों की पुनर्गणना एवं पुनर्प्रविष्टि के संदर्भ में यह पत्र जारी किया गया है, जो कि राज्य शिक्षा केंद्र से जारी किया गया है। संदर्भ में देख सकते हैं आप, इन दिनांकों को और भी पत्र जारी किया गया था। इन दिनांकों के पत्र के अनुसार संदर्भित विषय अंतर्गत लेख है कि कक्षा पांचवी व आठवीं के वार्षिक परीक्षा परिणाम दिनांक 15 मई 2023 को घोषित किए जा, जा चुके हैं। परीक्षा परिणामों का सूक्ष्म विश्लेषण करने पर पाया गया कि कुछ छात्र एक या दो विषय में अनुत्तीर्ण हुए हैं, जबकि शेष विषयों में उत्तीर्ण हैं। ऐसे प्रकरणों में प्रथम दृष्टया ऐसा प्रतीत हो रहा है कि मूल्यांकन या पोर्टल पर अंकों की प्रविष्टि में कोई विसंगति हुई है। ऐसे संभावित गलतियों के कारण छात्रों का अहित ना हो, इस उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए राज्य शिक्षा केंद्र द्वारा यह निर्णय लिया गया कि ऐसे समस्त छात्र जो केवल एक या दो विषय में अनुत्तीर्ण हुए हैं, उनकी उत्तर पुस्तिका का अनिवार्य मूल्यांकन, अंकों की पुनर्गणना और पुनर्प्रविष्टि की जाए। आप देख सकते हैं, यदि आप इस पत्र को विस्तार से पढ़ना चाहते हैं तो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस पत्र का लिंक दिया हुआ है, वहां से लिंक को क्लिक करके आप इस पत्र को डाउनलोड करने के बाद इसे पढ़ सकते हैं। इसके पश्चात ये हम बताएंगे कि अनिवार्य पुनर्मूल्यांकन, अंकों की पुनर्गणना दिनांक तीस पाँच तीस मई 2023 तक अनिवार्य रूप से पूर्ण कर लिया जाए। पुनर्मूल्यांकन हेतु लाल स्याही के पेन का उपयोग किया जाए। यहाँ यह स्पष्ट किया जाता है कि किसी भी विद्यार्थी को पूर्व में प्रदाय अंकों को कम नहीं किया जाए। समस्त उत्तर पुस्तिकाओं के सील्ड पैकेट मूल विकास खंड विकास खंडों में दिनांक तीन छः दो हज़ार तेईस तक अनिवार्यतया पहुंचाया जाए ताकि उत्तर पुस्तिका विद्यार्थियों के अवलोकन हेतु उपलब्ध कराई जा सके। पुनर्मूल्यांकन एवं अंकों की प्रविष्टि में संशोधन उपरांत विद्यार्थियों का संशोधन परीक्षा, संशोधित परीक्षा परिणाम, यह परीक्षा परिणाम संशोधन करने के पश्चात 5 जून को घोषित किया जाएगा। दिनांक 5 जून को परीक्षा परिणाम घोषित होने के पश्चात भी यदि कोई विद्यार्थी उत्तर पुस्तिका का पुनर्मूल्यांकन अवलोकन करना चाहता है तो उसे यह सुविधा दी जाएगी। तो साथियों, आगे देख लेते हैं इस कार्य हेतु समय सारणी क्या है। आप देख सकते हैं पर यह समय सारणी है। राज्य शिक्षा केंद्र द्वारा कक्षावार एक या दो विषय में अनुत्तीर्ण विद्यार्थियों की जो लिस्ट है वह पोर्टल पर प्रदान करना यह तेईस तारीख को किया जा सकेगा और इस, इसके पश्चात मूल्यांकनकर्ताओं के कक्षावार विषयवार आदेश कलेक्टर के हस्ताक्षर से जारी करवाना, यह कार्य होगा 24 मई 2023 को डीपीसी और बीआरसी महोदय का यह उत्तरदायित्व होगा। और राज्य शिक्षा केंद्र द्वारा उपलब्ध सूची के अनुसार कक्षावार विषयवार उत्तर पुस्तिकाओं को निकलवाना यह 23 मई से 25 मई 2023 तक होगा। संबंधित मूल्यांकन केंद्रों के जो प्रभारी एवं मुख्य निरीक्षक थे उनका उत्तरदायित्व होगा। पुनर्मूल्यांकन एवं अंकों की पुनर्गणना प्रविष्टि 26 मई से 30 मई तक किया जाएगा एवं पुनर्मूल्यांकन अंकों की के पुनर्गणना पुनर्प्रविष्टि की सुविधा को बंद किया जाना यह 30 मई 2023 को राज्य शिक्षा केंद्र द्वारा यह बंद कर दिया जाएगा। इसके पश्चात कक्षा वार विषयवार उत्तर पुस्तिकाओं के सील्ड बंडलों को मूल विकास खंड में वापस लौटाना यह होगा। तीन जून 2023 तक यह हो जाएगा। इसका दायित्व संबंधित डीपीसी, बीआरसी एवं मूल्यांकन केंद्र प्रभारी इन लोगों का उत्तरदायित्व होगा। और संशोधित परीक्षा परिणाम की घोषणा करना यह 5 जून 2023 को होगा और इसका उत्तरदायित्व राज्य शिक्षा केंद्र को होगा। उपरोक्त कार्य के त्रुटि रहित संपादन हेतु मूल्यांकन केंद्र प्रभारी एवं मुख्य मूल्यांकनकर्ता और बीआरसी व्यक्तिगत रूप से जिम्मेदार रहेंगे। तो यह थी आज की जानकारी। यह जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताएँ और इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करें ताकि और लोगों को यह जानकारी मिल सके। वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद।